दोस्तों, आज सुबह जैसे ही मैं सोकर उठा, मेरी नज़र चार्ज पे रखा हुआ मोबाइल पे पड़ा और मैं जैसे ही उसे डिस्कनेक्ट करने लगा, मैंने एक चीज़ देखा जो हर रोज़ देखता था, लेकिन आज मेरा नज़रिया अलग था। एक ज़बरदस्त बात मेरे दिमाग पे स्ट्राइक कर गया जब मैंने charger से मोबाइल पे पावर यानी कि ऊर्जा जाते हुए देखा। दोस्तों, आज सभी के पास mobile phone है और हम दिन में शायद कई बार मोबाइल चार्ज करते होंगे, पर एक बहुत बड़ी बात हम मिस कर देते हैं। जानना चाहते हैं वो क्या है? तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक, और चैनल पर नए आए हैं तो काइंडली सब्सक्राइब बटन को भी दबा दे और घंटी को भी हिला दीजिए ताकि मैं आपको यूं ही मोटिवेट करता रहूं। दोस्तों, हम हमारे आसपास के हर एक चीज़ों से कुछ न कुछ अवश्य सीख सकते हैं अगर हम ध्यान दें तो। और आज जो ज़बरदस्त चीज़ जो मैंने सीखा है उस मोबाइल और charger से, वो ये है कि अगर एक मोबाइल को स्विच ऑन यानी कि ज़िंदा रहने के लिए पावर यानी कि ऊर्जा की ज़रूरत पड़ती है तो हमें कितनी पावर की ज़रूरत पड़ती होगी। दोस्तों, आज मैं शारीरिक ऊर्जा की बात नहीं कर रहा, उसके लिए तो हम दिन भर कुछ ना कुछ खाते ही रहते हैं, पर आज मैं मानसिक और आत्मिक शक्ति की बात कर रहा हूँ, क्योंकि असल में हम मनुष्य एक आत्मा है जो शरीर में वास करते हैं प्राण के साथ। अर्थात हम 3 in 1 है, प्राण, शरीर और आत्मा। प्राण हमारी इमोशंस यानी कि भावनाओं से जुड़ा हुआ है। शरीर एक ढांचा यानी कि फ्रेम है जिसके अंदर आत्मा और प्राण वास करते हैं, और ये वही आत्मा है जो परमात्मा ने हमें दिया है। इसलिए तो हमारा आत्मा उस परमात्मा को ढूंढते रहता है जाने अनजाने। फॉर एग्जाम्पल, आप कोई भी मानव सभ्यता में चले जाइए, चाहे वो घने जंगल के आदिवासी या अफ्रीका के उजाड़ स्थान में रहने वाले बंजारे ही क्यों न हो, किसी न किसी चीज़ को वे अवश्य पूछते हैं। क्या किसी ने उन्हें वहां जाके ये सिखाया कि तुम्हें पूजा करना है? ये उनका आत्मा है जो उन्हें जाने अनजाने परमेश्वर का तलाश करवाता है। तो दोस्तों, आज मैं वही आत्मिक और मानसिक पावर के विषय में बात करने जा रहा हूँ जिसके बारे में हम ज़्यादा नहीं सोचते। हम केवल शरीर के विषय में ही ज़्यादा सोचते रहते हैं कि क्या खाए, क्या पहने, और जो मेन दो चीज़ें हैं उन्हें हम भूल जाते हैं, यानी प्राण और आत्मा। जिस प्रकार हम शारीरिक रूप से मजबूत होते हैं, उसी प्रकार हमें मानसिक और आत्मिक रूप से भी मजबूत होने की आवश्यकता है। और जब हम इन तीनों रूपों में मजबूत होंगे तो I promise हमें दुनिया का कोई भी ताकत हरा नहीं सकता। तो आइए जानते हैं कि हम कैसे मानसिक और आत्मिक रूप से मजबूत बने, यानी कि मोबाइल की तरह कहाँ कनेक्ट हो जहाँ से हमें पावर मिले। जिस प्रकार शरीर को भोजन पावर सप्लाई करता है, उसी प्रकार सोल यानी कि प्राण को पावर सप्लाई करने के लिए हमें Sources of inspiration यानी कि प्रेरणा के स्रोत की जरूरत पड़ती है।
अब Sources of inspiration दो प्रकार के होते हैं, गुड सोर्सेस यानी कि अच्छे स्रोत और बैड सोर्सेस यानी कि बुरी स्रोत। बैड सोर्सेस यानी कि सुबह उठने के साथ न्यूज़ देखना या टीवी, मूवीज़ या इधर उधर की बातों पे टाइम वेस्ट करना या अश्लील किताबें पढ़ना या बुरी संगत में रहना, ये सब बुरे प्रेरणा के स्रोत हैं जिससे हमारा प्राण यानी कि सोल पे बुरा असर पड़ता है, जिसका नतीजा हम बिगड़ जाते हैं और हर चीज़ों को निगेटिवली देखने लगते हैं और यहाँ तक कि डिप्रेशन में जाकर बीमार भी पड़ सकते हैं। जिस प्रकार शरीर को अच्छा भोजन ना मिले तो शरीर बीमार पड़ सकता है, उसी प्रकार सोल यानी कि प्राण को बैड सोर्सेस ऑफ इंस्पिरेशन मिले तो वो भी बीमार पड़ सकता है। सर्वे के मुताबिक 75 to 90% लोग भावनात्मक कारणों से बीमार पड़ते हैं, यानी कि ज़्यादातर लोग इसीलिए बीमार पड़ते हैं क्योंकि वे अपने सोल को अच्छा भोजन नहीं देते। तो क्या है वो अच्छा भोजन यानी कि गुड सोर्सेस ऑफ इंस्पिरेशन, आइए जानते हैं। अच्छी किताबें पढ़ना जो आपको और आपके काबिलियत को पहचानने में मदद करे, अच्छी आदतें जैसे कि व्यायाम या अच्छी हॉबीज़ जिसे आप खुद को निखार सकें, बड़े बड़े लीडरों के जीवनी यानी कि बायोग्राफी को पढ़ना, ऐसे व्यक्तियों के साथ संगति जो मेंटली मैच्योर्ड हो और आपको भी भावनात्मक रूप से मैच्योर बनने में मदद कर सकें। मोबाइल में बेकार टाइम पास करने के बजाय यूट्यूब पे कुछ मोटिवेशनल वीडियोस देखना और खुद के एम इन लाइफ पे फोकस करके उस पर काम करना इत्यादि। और इस तरह अगर हम अपने प्राण को गुड सोर्सेस ऑफ इंस्पिरेशन दे तो हम एक अच्छे व्यक्ति के साथ साथ मैच्योर, पॉजिटिव, सक्सेसफुल और हेल्दी यानी कि तंदुरुस्त व्यक्ति भी बन जाएंगे। है ना मज़ेदार बात? अंत में आत्मिक रूप से हम कैसे मजबूत बने, आइए जानते हैं। जिस प्रकार शारीरिक शक्ति के लिए भोजन, मानसिक शक्ति के लिए सोर्सेस ऑफ इंस्पिरेशन यानी कि प्रेरणा के स्रोत, उसी प्रकार आत्मिक शक्ति के लिए हमें परमात्मा से जुड़ने की आवश्यकता है। परमात्मा यीशु मसीह कहते हैं, तुम मुझ में बने रहो और मैं तुम में। जैसे डाली यदि पेड़ पे बनी ना रहे तो अपने आप से नहीं फल सकती, वैसे ही तुम भी यदि मुझ में बने ना रहो तो नहीं फल सकते। तो आत्मा को परमात्मा से कैसे जोड़े, यानी परमात्मा में कैसे बने रहे ताकि हम आत्मिक शक्ति पाए, आइए जानते हैं। दोस्तों, यूँ तो इस दुनिया में बहुत सारे धार्मिक ग्रंथ हैं, पर आज मैं एक ऐसा ग्रंथ के बारे में बताऊंगा जो एक संपूर्ण किताब होने के साथ साथ जीवन का गाइड बुक भी है, जिसमें आपके जीवन से जुड़ा हर प्रश्न का उत्तर और आपके जीवन का हर समस्या का समाधान भी मिलेगा।
और वो किसी आदमी के सीमित ज्ञान से नहीं बल्कि पवित्र आत्मा द्वारा प्रेरणा पाकर लिखा हुआ पवित्र वचन बाइबल है, जो कहता है, आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था, और वचन देहधारी हुआ और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में रहा। अर्थात यीशु मसीह जो त्रिएक परमेश्वर का एक रूप है, जो आदि और अंत है, जो वचन है, उन्होंने देह धारण किया और 2019 वर्ष पूर्व हमारे बीच मनुष्य बनकर रहे और हमें हमारे जीवन का सही उद्देश्य बताया, और वो सब बातें पवित्र वचन बाइबल में हमें आसानी से पढ़ने को मिलेगा। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि आत्मिक शक्ति पाना हो तो हमें परमात्मा के पवित्र वचन बाइबल से रोज कनेक्टेड होना पड़ेगा, उस charger और मोबाइल की तरह। दोस्तों, जिस प्रकार परमेश्वर जीवित है उसी प्रकार उनका हर वचन जो बाइबल में है वो भी जीवित है। इसलिए अगर हम उन वचनों को पालन करेंगे तो वे हर दिन हमारे साथ रहेंगे और हमें वो सब आशीषें देंगे जो उन्होंने प्रतिज्ञा किया है। दोस्तों, शायद आप लोगों ने एक कहावत अवश्य सुना होगा, a good leader should always be a good reader. इसलिए दोस्तों, अगर हमें भी एक अच्छा लीडर या अच्छा व्यक्ति बनना है तो खुद को उस मोबाइल की तरह हमेशा चार्ज करते रहने की आवश्यकता है। खुद को शरीर, प्राण और आत्मा के पावर के सोर्सेस पे हमेशा कनेक्ट करने की आवश्यकता है, नहीं तो हम भी उस मोबाइल की तरह स्विच ऑफ हो सकते हैं या मात्र एक कमजोर इंसान बनकर रह सकते हैं।
तो दोस्तों, कैसा लगा आज का हमारा ये वीडियो, कमेंट करें और अगर आपके पास भी ऐसा कोई एक्सपीरियंस है तो हमें शेयर करें ताकि हम भी आपसे कुछ सीख सकें और दूसरों को भी मोटिवेशन मिल सके।